नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज छात्रों की परीक्षा आने वाले दिनों यानी कि 2022 में होनी है, तो उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। हालांकि मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं तो आपके लिए हेल्पफुल वीडियो ही होती है जो मैं आपको बताता हूं। सारे क्वेश्चन टॉप लेवल के होते हैं, ठीक है। तो बिना देरी के वीडियो में बढ़ेंगे और क्वेश्चन और आंसर हम आपको बताएंगे। इससे पहले मैं आपको ये भी जानकारी दे दूँ कि इस बार नए, नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग आप सभी के एग्जाम होने हैं। तो आप लोग के एग्जाम का जो पैटर्न होने वाला है, यानी क्वेश्चन पेपर जो आएगा इस बार लगभग यूनिवर्सिटियों में वो होगा सब्जेक्टिव बेस का, यानी कि रिटर्न, यानी उत्तर पुस्तिका में आप लोगों को आंसर लिखना होगा। अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटियों में बहुविकल्पीय और अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय ऐसे आएंगे, और कुछ यूनिवर्सिटियों में हो सकता है कि क्वेश्चन सारे के सारे सब्जेक्ट वो आए, ऑब्जेक्टिव यानी कि बहुविकल्पीय, ठीक है। तो आप लोग दोनों की तैयारी जारी रखें। सूत्रों के मुताबिक मुझे जानकारी मिली है, मुझे कुछ जानकारी मिली है कि हो सकता है कि यूनिवर्सिटी को कोई प्रॉब्लम आ जाए, फिर कोई भी दिक्कत आ जाए, या फिर किसी भी सिचुएशन के अकॉर्डिंग वो अपना पैटर्न जो है एग्जाम का वो बदल सकते हैं। तो आप लोग जो है ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्वेश्चन पेपर की भी तैयारी रख रखिएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो सारे ऑब्जेक्टिव यानी बहुविकल्पीय होने वाले हैं। तो ध्यान से समझेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है कि अज्ञेय के, ठीक है, सांपा ऑप्शन आप लोग पहले क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा ध्यान से, तभी उसका आंसर आप लोग को समझ में आएगा, ठीक है। लिखा है कि अज्ञेय के, ठीक है, संपादकत्व में निकले तार सप्तक का प्रकाशन, ठीक है, तार सप्तक का प्रकाशन किस सन में हुआ? तो आपको ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जो राइट होगा उसको आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो ऑप्शन पहला है उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर है, जिन छात्रों को मालूम हो कमेंट सेक्शन में गेस कर सकते हैं। फिलहाल हम तो बताएंगे इसका आंसर, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अज्ञेय के संपादकत्व में निकले तार सप्तक का प्रकाशन सर 1943 में हुआ है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर। ध्यान दीजिएगा, जो क्वेश्चन आपको टॉप लेवल के लगे वो आप स्क्रीनशॉट या नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन की नई काव्यधारा के जन्मदाता, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन माने गए हैं? नई काव्यधारा के जन्मदाता निम्नलिखित में से कौन माने गए हैं? तो आपको ऑप्शन मिल गए हैं नरेश मेहता, अज्ञेय, भवानी प्रसाद, कुंवर नारायण। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, नई काव्यधारा के जन्मदाता जो हैं वो अज्ञेय जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि सन उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर से किसका क्रांतिकारी जीवन प्रारंभ हुआ? ऑप्शन है अज्ञेय का, नरेश मेहता का, मुक्तिबोध का, नागार्जुन का। तो सन उन्नीस सौ उनतीस से लाहौर से, ठीक है, जो क्रांतिकारी जीवन प्रारंभ हुआ वो अज्ञेय जी का, उसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अज्ञेय जी का जन्म कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोगों को जनरली वैसे भी जानना जरूरी है। ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, तो 1909, 1910, 1911, 1921। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा 1911, यानी कि सी नंबर, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा 1911, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अज्ञेय के पिता का क्या नाम था? ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपको मिल गया डॉक्टर इंद्रनाथ, पंडित हरि हरि, ठीक है, हीरानंद शास्त्री, वीरेंद्र कुमार जैन, कुंवर नारायण। तो अज्ञेय जी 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 जो हैं उनके जो पिता का नाम जो है वो है पंडित हीरानंद शास्त्री जी, इसलिए बी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, हीरानंद शास्त्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अज्ञेय के, ठीक है, विधिवत शिक्षा कहाँ हुई? तो अज्ञेय जी की जो विधिवत शिक्षा है वो कहाँ पर हुई? बिहार में, लखनऊ में, मद्रास तथा लाहौर में, कश्मीर में। तो इन ऑप्शनों में से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अज्ञेय जी की जो विधिवत शिक्षा हुई है वो मद्रास तथा लाहौर में हुई है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम सी नंबर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि अज्ञेय जी का जन्म किस जिले में हुआ था? ऑप्शन आपको मिल गए हैं गोरखपुर, देवरिया, ठीक है, कसिया, कुशीनगर और नेक्स्ट है इलाहाबाद, फैजाबाद, ठीक है। तो अज्ञेय जी का जो जन्म है वो जो जिले में हुआ था उसका जो नाम है देवरिया, कसिया, कुशीनगर, ठीक है, ध्यान रखिएगा, देवरिया, कुशी, ठीक है, कसिया, कुशीनगर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी कितने वर्ष कारावास में रहे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि अज्ञेय जी को कारावास भी हो गया था, यानी कि आप लोग अपनी भाषा में कह सकते हैं जेल। तो दो वर्ष का, तीन वर्ष का, चार वर्ष का, पाँच वर्ष का। तो अज्ञेय जी का जो कारावास हुआ था, जो जेल हुई थी, वो चार वर्ष की हुई थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा, ठीक है। आपके एग्जाम में आ सकता है, ऐसे ही नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि अज्ञेय जी ने कितने वर्षों तक सैनिक जीवन व्यतीत किया, यानी कि सैनिक, यानी कि वो एक सैनिक भी थे, तो उन्होंने कितने, ठीक है, कितने वर्षों तक सैनिक का जीवन व्यतीत किया, देखते हैं। एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष और चार वर्ष। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन वर्ष, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अज्ञेय जी किस सन में यूनेस्को की ओर से यूरोप गए? तो बताया जा रहा है ऑप्शन इसमें कि 1950 में गए थे, उन्नीस सौ बावन में गए थे, 1955 में गए थे, 1956 में गए थे। तो अज्ञेय जी जो है वो सन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो अज्ञेय जी थे वो सन 1955 में, ठीक है, यूनेस्को की ओर से यूरोप गए थे, याद रखिएगा 1955, यानी कि सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस सौ पचपन। अगला क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी का स्वर्गवास किस सन में हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जनरली है, जानना जरूरी है आप लोगों को। ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं, आप लोग जो देख रहे हैं क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो हुआ था अज्ञेय जी का जो स्वर्गवास हुआ था वो सन उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम बी सिलेक्ट करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि अज्ञेय जी ने पूर्वेशिया की यात्रा किस सन में किया था? ध्यान रखिएगा, अज्ञेय जी ने पूर्वेशी, ठीक है, पूर्वेशिया की यात्रा किस सन में किया था? सन 1955 या छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन या सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन या अट्ठावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन या ठीक है उनसठ और सॉरी उनहत्तर, ठीक है। तो जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फिलहाल मैं आपको इसका आंसर बता रहा हूं कि अज्ञेय जी ने जो पूर्वेशिया की यात्रा की थी वो सन उन्नीस सौ सत्तावन और अट्ठावन में की थी, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे वो करेंगे सी नंबर, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि अज्ञेय जी का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्या क्वेश्चन लिखा है, अज्ञेय जी का भग्न दूत काव्य संग्रह किस सन में प्रकाशित हुआ? तो जो अज्ञेय जी थे, ठीक है, उनका जो भग्न दूत काव्य संग्रह था वो सन 1933 में प्रकाशित हुआ, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे बी नंबर, ध्यान रखिएगा 1933 में प्रकाशित हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि तार सप्तक के समताप, ठीक है, तार सप्तक के संपादक हैं निम्न में से कौन है? तो आपको ऑप्शन मिल गए, क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा डी नंबर, यानी कि अज्ञेय जी, ठीक है। तार सप्तक के संपादक अज्ञेय जी हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉप लेवल का है, याद रख लीजिए, ठीक है। आएगा आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट है, चाहे आपका सब्जेक्टिव बेस का एग्जाम हो या फिर ऑब्जेक्टिव बेस का हो, ठीक है। अज्ञेय जी से संबंधित क्वेश्चन आने ही आने आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में अज्ञेय जी के ही संपादकत्व में कौन सा सप्तक प्रकाशित हुआ? ऑप्शन मिल गए हैं, दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक, पांचवा सप्तक, ठीक है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा सन उन्नीस सौ इक्यावन में अज्ञेय जी के संपादकत्व में कौन सा जो प्रकाशित हुआ था उस सप्तक का जो नाम है वो है दूसरा सप्तक, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे ए नंबर, ध्यान रखिएगा ए नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि अज्ञेय जी के संपादकत्व, ठीक है, संपादकत्व में तीसरा सप्तक किस सन में प्रकाशित हुआ? सन 1955 में, सन उन्नीस सौ उनसठ में, सन उन्नीस सौ बासठ में, सन उन्नीस सौ तिरसठ में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी सोलह नंबर जो क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में अज्ञेय जी के संपादकत्व में तीसरा सप्तक, ठीक है, प्रकाशित हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तार सप्तक से संबंधित हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने ही आने हैं, तो ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ। याद रखिएगा सन उन्नीस सौ उनसठ, यानी कि बी नंबर राइट आंसर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि अज्ञेय जी ने, ठीक है, लिखा है कि विपथगा कहानी किस सन में लिखा? सन 1932 में, सन 1935 में, सन 1937 में, सन 1940 में। तो अज्ञेय जी ने, ठीक है, विपथगा जो कहानी है वो लिखी थी सन 1937 में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे हम सी नंबर, याद रखिएगा सी नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि इत्यलम, ध्यान दीजिएगा, इत्यलम नामक काव्य संग्रह किसने प्रकाशित किया? ऑप्शन मिल रहे हैं प्रताप नारायण त्रिपाठी जी, अज्ञेय जी, नरेश मेहता, रघुवीर सहाय। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो इत्या, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इत्यालम नामक काव्य संग्रह है वो अज्ञेय जी ने प्रकाशित किया है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे बी नंबर, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोठरी की बात नामक कहानी किसने लिखी? आपको ऑप्शन मिल रहे हैं कुंवर नारायण, गिरजा कुमार माथुर, नेक्स्ट है इसमें अज्ञेय, नागार्जुन। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, अज्ञेय जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि आत्मे ने, ठीक है, आत्मेन पद नामक निबंध किसने लिखा? ऑप्शन आपको मिली गई, क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर अज्ञेय, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक हिंदी साहित्य, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आधुनिक हिंदी साहित्य नाम से निबंधों का संग्रह किसने निकाला? धूमिल ने, अज्ञेय ने, नागार्जुन ने, नरेश मेहता ने, धूमिल ने या फिर अज्ञेय ने? क्वेश्चन का राइट आंसर मैं आपको बता दे रहा हूँ, आधुनिक हिंदी साहित्य के, ठीक है, साहित्य नाम से निबंधों का संग्रह है वो अज्ञेय जी ने निकाला है, राइट आंसर बी हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अज्ञेय जी ने नेहरू अभिनंदन ग्रंथ का संपादन किस सन में किया? सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, सन उन्नीस सौ उनचास में, सन उन्नीस सौ पंद्रह में, सन उन्नीस सौ तिरपन में। तो अज्ञेय जी ने नेहरू अभिनंदन ग्रंथ का संपादन सन उन्नीस सौ उनचास में किया, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर। ओके, चलिए बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। लिखा है कि अज्ञेय जी द्वारा संपादित ताज सप्तक में इनमें से किस कवि का नाम सम्मिलित है? यानी कि अज्ञेय जी द्वारा जो सप्ताह सप्तक जो संपादित है किया है इन्होंने, उनमें इनमें से किस कवि का नाम सम्मिलित है, सम्मिलित है यानी कि शामिल है। ऑप्शन आपको मिल रहे हैं धूमिल, केदारनाथ अग्रवाल, मुक्तिबोध, श्रीराम। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा मुक्तिबोध जी शामिल है, इसलिए राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे सी नंबर, याद रखिएगा टॉप लेवल का और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, ये आ सकता है, इसके चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, याद रखिएगा सी नंबर मुक्तिबोध, ठीक है। लिखा है कि अज्ञेय ने दूसरा का सप्तक का प्रकाशन कब किया? उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ पंद्रह में, उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ साठ में। तो अज्ञेय जी ने जो दूसरा का सप्तक का प्रकाशन किया है वो किया है सन उन्नीस सौ इक्यावन में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा, ठीक है, बी नंबर। यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यावन मैं राइट आंसर आपको बता रहा हूँ, टाइप करने में मिस हो गया तो आप लोग गलत मत समझिएगा, ठीक है। अज्ञेय जी ने जो दूसरा इनका सप्तक प्रकाशन हुआ है, ठीक है, वो हुआ है सन उन्नीस सौ इक्यावन में, यहाँ पर गलती से पंद्रह हो गया तो आप लोग इक्यावन समझिएगा, ठीक है। चलिए हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अज्ञेय ने इनमें से किस अंग्रेजी पत्रिका का संपादन किया है? ऑप्शन आपको मिल गए हैं गार्ड, स्ट्रीट, था, ठीक है, थॉट इंडिया। तो अज्ञेय जी ने अंग्रेजी जो पत्रिका है उसका संपादन किया है, उसका जो नाम है वो है थॉट, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे सी नंबर, याद रखिएगा थॉट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिखा कि अज्ञेय ने काव्य संग्रह का नाम है, जो अज्ञेय जी की जो काव्य संग्रह उसका क्या नाम है? नंबर एक है, ठीक है, ठीक है, इत्तलम, बी नंबर है विपात्र, और सी नंबर है मोर्च, ठीक है, मोर्चा, और डी नंबर है दो आब, ठीक है। तो अज्ञेय जी ने जो काव्य संग्रह का, ठीक है, अज्ञेय के जो काव्य संग्रह का नाम है वो जो है, उसका जो नाम है वो है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा इत्तलम। राइट आंसर क्या हो जाएगा? इत्तलम, A number. Most important question है, याद रखिएगा, अज्ञेय के काव्य संग्रह का नाम है इत्तलम, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। तो आज की इस वीडियो में पूरे के पूरे अज्ञेय से जुड़े, अज्ञेय जी से जुड़े मैंने ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन इंक्लूड किए थे इस वीडियो में, जो कि टॉप लेवल के आपके एग्जाम में इनमें से कई क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। बस इतने ही क्वेश्चन, इतने से आप लोगों के एग्जाम के लिए काफ़ी मददगार हैं। आप लोग एक दूसरे दो बार तीन बार वीडियो देख लीजिएगा, आपको पूरी मदद मिलेगी। आज की वीडियो में इतने क्वेश्चन, अगर आप वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कोई क्वेश्चन है कोई सुझाव बेशक कमेंट करके पूछे, और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट मॉडल पेपर के साथ, नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जुड़ जाइए, ठीक है।